हेलो एवरीवन, कैसे आप सब? रीजनिंग का अपने आज का नया टॉपिक है डायरेक्शन। उससे पहले अल्फ़ाबेट और कोडिंग डिकोडिंग कर चुके हैं अपने, ठीक है। अब अपने डायरेक्शन के बारे में देखेंगे कि इसके बीच क्या आता है, क्या पढ़ेंगे इसके बारे में, उसी के बारे में हम चर्चा करेंगे। देखो डायरेक्शन मेन अगर मैं आपको पूछूं कि कितनी टाइप की होती है, तो आपको पता है कि डायरेक्शन चार टाइप की मानते हैं ना। जो मेन डायरेक्शन है वो कितनी टाइप की होती है? चार, ठीक है। कौन कौन सी होती है देखते हैं। जिसका भी आप ये कॉपी में या फिर बोर्ड पर या रजिस्टर में कहीं भी अपने डायरेक्शन का जो ये मैप बनाते हैं, इसके अंदर जो ऊपर का पॉइंट होता है या ऊपर का सिरा होता है वो हमेशा क्या माना जाता है? उत्तर माना जाता है, ठीक है ना, यानी नॉर्थ। जो नीचे का सिरा होता है जस्ट सामने का, उसको क्या मानते हैं हम? साउथ मानते हैं, यानी दक्षिण, ठीक है। और ये होता है आपका पूर्व, ईस्ट, और ये क्या होता है आपका पश्चिम, यानी वेस्ट। ये होती है डायरेक्शन आपकी चार टाइप की। अब इनकी चार सहायक जो दिशाएं और होती है जिनको सब डायरेक्शन बोलते हैं, कौन कौन सी? भाई आपको पता चल रहा है कि मैंने चार डायरेक्शन तो बना दी है। अब अगर उत्तर और पूर्व के बीच में कोई होगी तो उसको मैं क्या बोलूंगा? उत्तर पूर्व बोल सकता हूं ना, यानी नॉर्थ ईस्ट, ठीक है ना, या ईस्ट नॉर्थ बोल दो, एक ही बात है। अगर पूर्व और दक्षिण के बीच में है उसको मैं क्या बोलूंगा? दक्षिण पूर्व, ठीक है ना, यानी साउथ ईस्ट। अगर वो डायरेक्शन आपके दक्षिण और पश्चिम के बीच में है तो आप उसको क्या बोलोगे? दक्षिण पश्चिम बोलोगे, या आप बोल सकते हो उसको क्या? साउथ वेस्ट या वेस्ट साउथ, ठीक है। और अगर वो डायरेक्शन इन दोनों के बीच में है, किस किस के बीच में? उत्तर और पश्चिम के बीच में, तो उसको हम क्या बोलते हैं? North west. ये होती है चार टाइप की आपकी direction, four type direction. Total आपको डायरेक्शन बोले तो एट टाइप की बोलोगे। कौन कौन सी होगी एट टाइप की? ये होगी, ठीक है ना। इसके अलावा दो डायरेक्शन और मानते हैं, एक तो होगी आकाश वाली जिसको हम क्या बोलते हैं? स्काई बोलते हैं, एक होगी आपकी पाताल वाली, जिसको क्या बोलते हैं, इन्फ्रेनो बोलते हैं, ठीक है ना। ये टोटल आपके डायरेक्शन कितने टाइप की हो गई, दस टाइप की हो गई, लेकिन हम पढ़ेंगे कितने टाइप की, ओनली आठ टाइप की, यानी एट टाइप की ही पढ़ेंगे। कारण क्या है, क्योंकि जो यहां डायरेक्शन होगी एक तो ठीक है, एक जस्ट इसके पीछे होगी, वो डायरेक्शन अपने को कभी भी कहीं बना नहीं सकते उसको ना, उसको क्या नहीं कर सकते, कहीं भी नहीं बना सकते, इसलिए मेन डायरेक्शन आपकी यही होती है, ठीक है। उसके बाद बात आती है कि हो सकता है वो क्वेश्चन में आपको जो लेफ्ट राइट है, मतलब दक्षिण उत्तर ये घुमा दे, ठीक है ना, वो आपको बोल दे कि आप उत्तर को पूर्व समझो, ठीक है ना। मान लो कि उसने ये बोल दिया कि जो उत्तर है ना, कौन सा था, नॉर्थ ये वाला था, उसने बोल दिया इसको आपको समझना है पश्चिम, ठीक है ना, वेस्ट। तो आपको इतना तो पता है कि भाई उत्तर के सामने यानी नॉर्थ के सामने हमेशा क्या होता है, साउथ होता है, और ईस्ट के सामने हमेशा क्या होता है, वेस्ट होता है। मतलब है उत्तर के सामने हमेशा क्या होगा, दक्षिण होगा, ठीक है, और दक्षिण के सामने हमेशा क्या होता है, उत्तर हो गया। ये तो एक ही चीज होगी, ठीक है। पूर्व के सामने क्या होता है, पश्चिम होता है, या बोल सकते हो पश्चिम के सामने क्या होता है, पूर्व होता है। ये चीज तो अपने को पता है। तो हमने क्या किया, उसने ये बोल दिया कि भाई आप उत्तर को क्या समझो, पश्चिम समझ लो, ठीक है, समझ लिया। इतना तो हमें पता चल ही गया कि पश्चिम के जस्ट सामने क्या होता है, पूर्व होता है, तो मैंने इसको पूर्व कर दिया, है ना, ईस्ट कर दिया। अब बात आती है कि मैं नॉर्थ और साउथ कहां समझूं, बताओ नॉर्थ कहां पर होगा और साउथ कहां पर होगा, क्या पता चल रहा है क्या आपको, ठीक है ना। इसको समझने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि भाई सबसे पहले एक चीज आपको पता होनी चाहिए कि नॉर्थ है या उत्तर है, उसके राइट की तरफ, राइट की तरफ मतलब दाएं भाग की तरफ हमेशा क्या होगा आपका, पूर्व होगा। ये चीज आपको याद रखनी है, क्या होगा, ईस्ट होगा। यानी कभी भी हम उत्तर के दाएं तरफ यानी राइट हैंड साइड जाए तो हम हमेशा क्या आएगा, पूर्व आएगा, ठीक है ना। अब बात आती है कि भाई राइट हैंड साइड का मतलब क्या है। आपने बोला राइट हैंड साइड जाओ, या फिर आपने बोला कि लेफ्ट हैंड साइड जाओ, लेकिन इनका मतलब क्या होता है, मैं कैसे जाऊं, मुझे कैसे पता चलेगा कि राइट लेफ्ट कौन सा है। तो ये हमने पिछली क्लास में पढ़ चुके हैं अल्फाबेट में, कोडिंग डी कोडिंग में। यहां फिर से देख लेते हैं इसका।
एक चीज बताओ, ये क्या होती है दिशा, यहां से यहां जाए तो आपने बोला कि ये तो होती है क्लॉकवाइज, क्योंकि घड़ी ऐसे ही घूमती है ना, तो ये क्या होती है आपकी क्लॉकवाइज होती है। ये क्या होती है, क्लॉकवाइज, ठीक है ना, क्लॉकवाइज होती है। क्लॉकवाइज का मतलब क्या हो गया, लेफ्ट की तरफ जा रहा है, कहां घूम रहा है, पीछे की तरफ, यानी लेफ्ट की तरफ, ठीक है। अगर मैं यहां से यहां घुमा दूं वापस, ठीक है ना, ये आपकी क्या होती है, एंटी क्लॉकवाइज बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं, एंटी क्लॉकवाइज। मतलब क्या हुआ कि राइट में जा रहे हो। अगर आपको सर्किल कभी पूछे, जैसे ये सर्किल है, ठीक है ना, आगे पढ़ेंगे भी, तो अगर मैं इस तरफ जाऊं मतलब है एंटी क्लॉकवाइज, तो वो हमेशा क्या होता है आपका राइट भाग होता है, मतलब है दायां भाग होता है, ठीक है ना। ये वाला पूरा क्या होगा आपका, दायां होगा। अगर मैं उल्टे की तरफ आऊं ऐसे, ये भाग आपका हमेशा क्या होता है, क्लॉकवाइज होता है, यानी मैं बोल सकता हूं लेफ्ट हो सकता है, यानी मैं बोल सकता हूं ये भाग आपका कौन सा होता है, बायां होता है, ठीक है ना। घड़ी में ये मेन चीज है जो आपको याद रखनी है। अब इन पर क्वेश्चन कैसे बनते हैं कि कहां चलना है कहां नहीं चलना है, तो एक चीज इसमें और आपको याद रखनी है, वो होती है पाइथागोरस प्रमेय। पाइथागोरस प्रमेय बचपन से हमने पढ़ी होगी, ट्राई है ना, ट्राई किया होगा आपने त्रिकोणमिति में, ठीक है ना। उसमें हम क्या देखते आते हैं, एक पाइथागोरस प्रमेय होती है। इसका मतलब क्या होता है, हम फॉर्मूला पढ़ते हैं हमेशा लाल बट्टे कक्का पढ़ते हैं ना, लेकिन यहां इसका कोई काम नहीं है। यहां बस आपको ये काम है कि आपको एल क्या होता है, ए क्या होता है, के क्या होता है, सबको पता है। लेकिन एक छोटा सा फॉर्मूला है जो आपको याद रखना है कि के यानी कर्ण स्क्वायर बराबर होता है आधार स्क्वायर प्लस लंब स्क्वायर, ठीक है ना। जैसे मैंने एक एग्जांपल के तौर पर आपको दे दिया कि एल है तीन, ए है चार, तो आप मुझे बताओ के बराबर क्या होगा। ये चीज मान लो मैंने आपको दे दी है, ठीक है ना। तो इसको कैसे करते हैं सॉल्व, चलो देखते हैं। तो आप यहां से के के बराबर क्या निकालोगे, A square plus L square का रूट, और यही फॉर्मूला आपको याद रखना है कि के बराबर क्या होता है, रूट में L square plus A square. अब कोई जरूरी नहीं है कौन सा भी ए ले लो कौन सा भी एल ले लो, यहां डायरेक्शन टॉपिक में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है ना। लेकिन अब इसको निकालेंगे जैसे, तो के बराबर क्या हो गया आपका, ए का स्क्वायर सोलह एल का स्क्वायर नौ, दोनों का रूट कर दिया, कितना आ गया भाई, रूट में पच्चीस, यानी के बराबर मैंने क्या मान लिया, पांच किलोमीटर। ये कब काम आएगा ये अभी देखेंगे अपने। एक चीज और याद रखना कि जो कर्ण होता है ना वो ट्राइएंगुलर का यानी त्रिभुज की सबसे बड़ी भुजा होती है, ठीक है ना। सबसे बड़ी भुजा क्या होती है आपकी, जैसे ये आपका एक ट्राइएंगुलर है मतलब त्रिभुज है, तो सबसे बड़ी भुजा यही होगी ना, तो ये आपका क्या होगा, कर्ण होगा। और ऐसे क्वेश्चन आपको डायरेक्शन में बहुत मिल जाएंगे, इसलिए इनको समझना जरूरी है, ठीक है ना। तो हमने क्या क्या देखा, सबसे पहले हमने क्या देखा कि डायरेक्शन कौन कौन सी होती है, निकाल ली। इसके अलावा ये और देखना चाहो आप, वो आगे देखेंगे हम ना कि कितना कोण होता है, क्या होता है, ठीक है। दूसरी चीज हमने क्या देखी थी कि क्लॉकवाइज कहाँ है, एंटी क्लॉकवाइज कहाँ है, राइट साइड क्या है, लेफ्ट साइड क्या है, ठीक है ना, और दोनों के बीच में कैसे निकालते हैं। तीसरी चीज हमने क्या देखी, पाइथागोरस प्रमेय, ठीक है। अब आते हैं अपने क्वेश्चन पर। पहला क्वेश्चन देखो, ठीक है ना। एक आदमी अपने घर से पांच किलोमीटर दूर बाजार जाता है, कौन सी दिशा में जाता है उसने नहीं दे रखा, कोई दिक्कत नहीं है। तथा उसके बाद दो किलोमीटर दूर स्थित मेले में जाके घर वापस लौट आता है। यानी सबसे पहले घर से कहां जा रहा है, बाजार जा रहा है, बाजार से कहां जा रहा है, मेले में जा रहा है, फिर क्या कर रहा है, वापस लौट रहा है। पूछा क्या, उसे वहां जाने तथा वापस आने में कुल कितनी दूरी तय करनी पड़ेगी। सिंपल सा क्वेश्चन है, इंग्लिश में और देख लेते हैं एक बार। A man goes to the market which is five kilometre away from his house and then he goes to a fair at two kilometre distance. यानी सबसे पहले वो मार्केट जा रहा है, कितना, फाइव किलोमीटर, ठीक है। उसके बाद वो फेयर यानी मेले में जा रहा है, कितना, दो किलोमीटर डिस्टेंस पर है। Then he comes back to his house, how long distance did he cover in the entire journey. यानी उसने कुल कितनी यात्रा तय की। चलो देखते हैं। मान लो उसका घर है यहां पर, ठीक है ना, ये क्या है, इसका हाउस है, किसका, एक आदमी का। वो बोला कि सबसे पहले वो पांच किलोमीटर दूर बाजार जाता है, डायरेक्शन दे रखी है नहीं दे रखी, कौन से भी दिशा में ले जाओ आपको कोई दिक्कत नहीं है ना। तो मैं मान लो यहां ले गया पांच किलोमीटर, कितना, फाइव किलोमीटर।
और यहां पर क्या है भाई आपके मार्केट है, ठीक है। मार्केट से वो क्या करता है, टू किलोमीटर कहां जाता है, फेयर में जाता है, यानी मेले में जाता है। यहां से वापस कहां जाएगा वो, या आगे मान लो यहां पर है, ये है टू किलोमीटर, और यहां पर क्या है आपका, यहां लगा हुआ है मेला, ठीक है ना। अब देखो उसने क्या पूछा है सीधा सा कि how long distance, how long distance he cover, ठीक है ना, इन द इंटायर जर्नी, यानी उसने कुल कितनी दूरी तय करी। तो हमें पता है कि यहां घर से पहले कहां पर गया वो, घर से गया है पहले यहां तक, तो पांच तो ये दूरी, दो ये, टोटल कितनी सात, सात ही गया है और सात ही वापस से आया है, तो कितना हो गया सात प्लस सात बराबर चौदह किलोमीटर हो गया। तो आंसर क्या आ जाएगा इसका, ऑप्शन नंबर सी। या आप ऐसे भी कर सकते हो कि सात गया है वापस आया, मतलब टू से गुणा कर दो चौदह किलोमीटर। दोनों से जो तरीका आपको अच्छा लगे कर देना। सिंपल सा क्वेश्चन है ना। चले आगे, चलो दूसरे क्वेश्चन में। राजू 25 किलोमीटर उत्तर दिशा में चलता है और बाएं मुड़कर 5 किलोमीटर चलता है और ओ बिंदु पर पहुंच जाता है। फिर वह दाएं मुड़कर 5 किलोमीटर चलता है, उसके बाद वह पूर्व दिशा में मुड़कर 5 किलोमीटर चलता है। वापस आरंभिक बिंदु तक की यात्रा करने में उसे कुल कितनी दूरी तय करनी पड़ेगी। इसने भी सीधा सा क्या पूछा है, दूरी पूछी है, डिस्टेंस पूछी है। Raju walks 25 kilometre in the north, ठीक है ना, 25 सबसे पहले कहां जा रहा है, नॉर्थ में जा रहा है। चलो हम भेजते हैं राजू को। जैसे है राजू है मान लो यहां पर, ठीक है, सबसे पहले 25 किलोमीटर कहां जाएगा, नॉर्थ में जाएगा। ये लो 25 किलोमीटर कहां पर, नॉर्थ में, ठीक है। And 5 kilometre after turning to the left then he walks, thus he reaches to the point O. Then he walks 5 kilometer after turning to the right, then he walks 5 kilometer after turning to the east. How long distance should he cover to come back to the starting point? कुल दूरी पूछी है। सबसे पहले हम 25 कहाँ ले गए, नॉर्थ में ले गए, ठीक है। उसके बाद कहाँ घूम रहा है वो, लेफ्ट में घूम रहा है, यानी बाएं मुड़ रहा है, और 5 किलोमीटर चलता है। अब एक चीज मैंने क्या बताई थी अब की बार मेरा मुंह कहाँ है, इस साइड है, दोनों अंगुलियां देखेंगे, ठीक है ना, जहां पर आपकी छोटी वाली वो क्या हो जाएगा, बायां भाग हो जाएगा, लेफ्ट भाग हो जाएगा। इसका बायां किधर हो जाएगा, इस साइड हो जाएगा ना, तो चलो मैं बायां घूम गया। कितना चला हूं, फाइव किलोमीटर, ये लो फाइव, ये ज्यादा था ना पच्चीस, और बड़ा बना देते हैं, ये लो, ठीक है। अब क्या बोला इसने, और बिंदु ओ पर पहुंच जाता है, ये लो बिंदु ओ पर पहुंच गया। फिर वह दाएं मुड़कर फाइव किलोमीटर चलता है। कहां मुड़ेगा, फाइव किलोमीटर चलेगा, किस साइड आपके, राइट के साइड। तो मैंने इसको राइट को चला दिया, कितना, फाइव किलोमीटर चला दिया, ये लो, ठीक है। आगे क्या पूछा आपको, then he walks five kilometre after turning to the east, ठीक है ना। उसके बाद वह पूर्व दिशा में मुड़कर पांच किलोमीटर चलता है, पूर्व दिशा। अब मुख्य बिंदु कौन सा हो गया, ये वाला। जब ये मुख्य बिंदु हो गया तो इसके ऊपर उत्तर, नीचे दक्षिण, इधर पूर्व और इधर है पश्चिम। और उसने बोला क्या है, पूर्व दिशा में पांच किलोमीटर चल रहा है, ये लो पूर्व दिशा में पांच किलोमीटर, ठीक है ना। पूर्व दिशा में मुड़कर पांच किलोमीटर चलता है। आगे है, वापस आरंभिक या प्रारंभिक बिंदु तक की यात्रा करने में उसे कितनी दूरी तय करनी पड़ेगी। क्वेश्चन समझ में आया क्या पूछ रहा है कि भाई जहां पर वो पहुंच गया है और जहां वो पहले था, इन दोनों के बीच में उसे कितनी दूरी तय करनी पड़ी, ये चीज पूछ रहा है। तो सीधी सी बात है, ये तो होगी आपकी क्या ट्वेंटी फाइव प्लस अगर ये फाइव है यहां से यहां तक, तो ये भी क्या हो जाएगी आपकी फाइव हो जाएगी। तो कितनी होगी फाइव, यानी थर्टी किलोमीटर उसने क्या की, यात्रा की, तीस किलोमीटर यात्रा। आई क्या बात समझ में? क्वेश्चन की जो साइज है वो देख के नहीं घबराना, बिल्कुल सिंपल से क्वेश्चन है, बाएं दाएं बाएं दाएं, बस लेफ्ट राइट का पता होना चाहिए। चलें आगे, चलो। सोहन दस किलोमीटर उत्तर दिशा में जाता है, फिर छह किलोमीटर दक्षिण दिशा में जाता है और तीन किलोमीटर पूर्व दिशा में चलता है। तो बताओ अब वह आरंभिक स्थान से कितनी दूर वह किस दिशा में है। Sohan went ten kilometre in the north and then six kilometre in the south. After that he went three kilometre in the east at this point. How far and in which direction was he from the starting point? यानी उसने एक तो पूछा है कि कौन सी डायरेक्शन होगी, विच डायरेक्शन, और एक पूछा है दूरी कितनी होगी। चलो हम कर लेते हैं, क्या दिक्कत है। सोहन दस किलोमीटर कहां जा रहा है भाई, उत्तर दिशा में। लो मैंने सोहन को दस किलोमीटर कहां भेज दिया, उत्तर दिशा में।
फिर छह किलोमीटर दक्षिण दिशा में जाके, इस लैंग्वेज को अच्छे से समझना, उसने क्या बोला है, फिर छह किलोमीटर दक्षिण दिशा में जाकर, मतलब क्या है इसका, and then six kilometre in the south. अब इसका दक्षिण दिशा कौन सी होगी, नीचे ही तो होगी ना। इसका मतलब है कि ये वापस आ गया यहां से सिक्स किलोमीटर, यहां तक मान लो, ये कितनी दूरी तय कर ली उसने, सिक्स किलोमीटर की, और ये पूरी कितनी थी भाई, टेन किलोमीटर की थी। वापस आ चुका है। वापस आके ये कौन सी दिशा में जाता है, पूर्व दिशा में। यहां से पूर्व कौन सा हो गया, ये लो, कितना जाता है, तीन किलोमीटर। उसने पूछा है कि एक तो बता दो कि ये दूरी कितनी होगी, ठीक है ना, और एक आप बता दो कि ये डायरेक्शन क्या होगी। दोनों चीजें आपको बतानी है। अब एक चीज नोट करो, यहां से यहां तक पूरा कितना था, दस, ये वाला छह है तो ये कितना बच गया, चार बच गया कि नहीं बच गया। और ये क्या पूछे आपको, ट्राइएंगुलर की सबसे बड़ी भुजा जो क्या होती है, बताया था ना, कर्ण स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, आधार स्क्वायर प्लस लंब स्क्वायर। अब आप सोचोगे कि मैं इसमें लंब कौन सा लूं, आधार कौन सा लूं, कोई दिक्कत नहीं, आप किसी को भी ले लो। एक क्या है, चार का स्क्वायर यानी सोलह, एक तीन का स्क्वायर यानी नौ। ये मान किसका आया, के स्क्वायर का। तो के स्क्वायर बराबर कितना आ गया, ट्वेंटी फाइव। यहां से रूट हटाते हैं, सॉरी यहां से स्क्वायर हटाते हैं तो यहां रूट लग जाएगा, ठीक है ना। यहां से वर्ग वाला हटाएंगे तो यहां वर्ग मूल लग जाएगा। आई बात समझ में? तो इसको क्या कर देंगे, फाइव किलोमीटर। तो एक तो आंसर क्या आ गया कि फाइव किलोमीटर होगा, ठीक है ना। दूसरी चीज पूछिए दिशा कौन सी है, तो ये दिशा इसकी क्या हो गई, उत्तर हो गई ना। ये कौन सी हो गई, दक्षिण हो गई, ये पूर्व हो गई और ये पश्चिम हो गई, यानी दक्षिण और पूर्व। कोई है क्या ऑप्शन? उत्तर और पूर्व ना, उत्तर और पूर्व के बीच में। इस पॉइंट से ये वाली दिशा पूछी है तो ये किन किन के बीच में आ गई, उत्तर और पूर्व के बीच में आ गई। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो गया। अब इसमें कभी-कभी आपको उल्टे क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं कि बताओ अब वह जिस स्थान पर है, अब वह जिस स्थान पर है उससे आरंभिक दिशा कितनी दूर वह किस दिशा में है, आरंभिक स्थान कितनी दूर वह किस दिशा में है, यानी उल्टा पूछ लिया तो दूरी तो सेम ही रहेगी, बस ये डायरेक्शन यहां से चेंज हो जाएगी। ये इसका उत्तर हो गया दक्षिण पूर्व पश्चिम, तब क्या हो जाएगा इसका दक्षिण और पश्चिम हो जाएगा। आगे पढ़ेंगे और क्वेश्चन इस टाइप के, चले आगे, चलो देखो एक आदमी अपने घर से यात्रा शुरू करता है, वह 5 किलोमीटर चलता है, फिर 10 किलोमीटर दाएं ओर जाता है, वहां से वह फिर दाएं मुड़ता है और 10 किलोमीटर चलता है, तो अब वह घर से कितनी दूरी पर है? क्या पूछा है कि a man start his journey from his home and walk 5 kilometre, then he went 10 kilometre towards the right. ठीक है, उसके बाद आपको पूछा है again he turn to the right, cover the distance of 10 kilometre, how far was he at this point from his home. सिर्फ दूरी पूछी है आपको, क्या पूछी है, कितनी दूरी। देख लेते हैं, एक आदमी अपने घर से यात्रा शुरू करता है, मान लो हमने इस दिशा में यात्रा शुरू करा दी उसको, वह 5 किलोमीटर चलता है, चला दिया, और फिर 10 किलोमीटर दाएं ओर जाता है, दायां मतलब ये हो गया, कितना चला है, 10 किलोमीटर चला दिया। वहां से वह फिर दाएं मुड़ता है और 10 किलोमीटर चलता है, यहां से दायां मतलब यहां होगा ना, यहां से वापस दायां मुड़कर और कितना चलता है वो 10 किलोमीटर चलता है। तो पूछा है अब वह घर से कितनी दूर, वह किस दिशा में है, दूरी पूछी होंगे ना। तो एक चीज देखो कैसे करोगे इसको, कौन सी पूछी अपने को, ये वाली पूछी है कि ये दूरी क्या होगी, ठीक है ना, ये वाली दूरी पूछी है। तो ये 10 किलोमीटर, तो ये भी कितना हो गया आपका, 10 किलोमीटर हो गया। आई बात समझ में? ये अगर आपके 5 किलोमीटर है और ये पूरा कितना दे रखा था आपको, 10 किलोमीटर, तो ये वाला कितना हो गया भाई हिस्सा, आप बोलोगे 5 किलोमीटर। अब तो कुछ करना ही नहीं है। के स्क्वायर हमने पढ़ा है, क्या होता है, लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर। लंब मैंने क्या मान लिया, 10 को मान लिया यानी 100, आधार मैंने 5 को यानी 25, ठीक है ना। तो यहां से कर्ण बराबर क्या आ जाएगा, 125 का रूट, और यही इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, क्योंकि 125 किसी का भी वर्गमूल नहीं होता, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा आंसर नंबर डी, 125 किलोमीटर। आई बात समझ में? चलो आगे। अब ये क्वेश्चन देखो, इसमें दो व्यक्ति को एक साथ दे दिया, कैसे करोगे, ढंग से देखना। वीणा और वीरू दोनों एक स्थान से उत्तर दिशा में चलना शुरू करते हैं। Veena Veeru start towards the north from a point, यानी दोनों ने एक साथ चलना आरंभ किया। तो मैं मान लेता हूं उन दोनों को यहां चला दिया मैंने।
एक साथ चला है ना, चला दिया यहाँ पर। आगे क्या दे रखा है, वीणा 10 किलोमीटर चलने के बाद बाएँ मुड़ जाती है, यानी वीणा तो कितनी चली है, 10 किलोमीटर चली है, और फिर घूमी की कहां पर है, बाएँ साइड, ठीक है ना। ये देखो, Veena turns toward the left after walking 10 kilometre, यानी 10 किलोमीटर वॉक करने के बाद कहां टर्न हो गई, वो लेफ्ट साइड में हो गई, तो मैंने लेफ्ट साइड में घुमा दिया इसको, ठीक है। आगे देखो, वीरू भी उतना ही चलने के बाद दाएँ मुड़ जाता है। वीरू भी इतना ही चला लेकिन वो कहां मुड़ गया, दाएँ मुड़ गया। Veeru also walks the Veena stopped there for a while then walk 5 kilometre but Veeru walk 3 kilometre. उसके बाद क्या बोलते हैं कि वीणा कुछ समय के लिए रुकती है और फिर 5 किलोमीटर और चलती है, और जबकि वीरू कितना चल रहा है, 3 किलोमीटर। मतलब ये तो है 5 किलोमीटर और ये कितना है, 3 किलोमीटर। फिर वे दोनों दक्षिण दिशा में लौटते हैं। दक्षिण दिशा कौन सी हो जाएगी, यहां से ये लो दक्षिण दिशा, और 15 किलोमीटर चलते हैं। कितना चल रहे हैं वो, 15 किलोमीटर चल रहे हैं। हाउ फार यानी 15 किलोमीटर। सीधा सा पूछा है कि वो एक दूसरे से कितनी दूर है। मान लो 15 यहां तक आ रहा है और दूरी पूछी आपको ये वाली। सीधी सी बात है, ये कित-, यहां पर कौन थी आपकी, वीणा थी, ये लो वीणा। यहां कौन था आपका, वीरू था। पूछिए डिस्टेंस कौन सी, ये वाली। तो कैसे निकालोगे कि भाई ये चली है कितनी, 5 किलोमीटर, और वो चला है कितना, 3, तो 8 किलोमीटर आ गया आंसर। आई क्या बात समझ में? चलें आगे, चलो देखो एक रेलगाड़ी। अब ये ट्रेन वाले क्वेश्चन कैसे होते हैं ये देखते हैं थोड़े ना, ट्रेन वाले देखते हैं अपने। देखो जब ट्रेन वाले डायरेक्शन के बारे में आ जाए तो आप क्या करोगे, सबसे पहली आपको चीज याद रखनी है कि जिस डायरेक्शन में ट्रेन जा रही है, ठीक है ना, मान लो ट्रेन जा रही है पश्चिम से पूर्व की तरफ, कहां से कहां, पश्चिम से पूर्व की तरफ, ठीक है ना, वेस्ट से ईस्ट की तरफ, तो उसका जो धुआँ होगा यानी फॉग होगा वो हमेशा किस दिशा में जाएगा, इसके उल्टी दिशा में जाएगा। बस ये चीज याद आप, आपको याद रखनी है, ठीक है ना, किस दिशा में जाएगा, हमेशा उल्टी दिशा में जाएगा। आई बात समझ में? जैसे कि इसमें कोई क्वेश्चन दे रखा होगा, ठीक है ना। और एक चीज और बताओ आप, अगर मैं यहाँ पर हवा चला दूँ कहाँ से कहाँ तक है, उत्तर से दक्षिण की तरफ, मतलब ये ट्रेन थी आपकी, ठीक है, ये थी आपकी ट्रेन और ये था हवा चल रही थी इस डायरेक्शन से इसमें, ठीक है, ये था धुआँ। तो ये क्या करेगा, जाना तो यहाँ चाहिए था, ठीक है ना, लेकिन हवा इसको अपने साथ कहाँ ले जाएगी, यहाँ पर ले जाएगी। बस इतना सा चीज आपको याद रखना है। कैसे क्वेश्चन में देखते हैं। एक रेलगाड़ी पूर्व से पश्चिम की ओर जा रही है, मतलब किस डायरेक्शन में जा रही है, इस वाली डायरेक्शन में जा रही है, यह है आपकी ट्रेन, ठीक है, तथा हवा उत्तर से दक्षिण की ओर चल रही है। हवा कहाँ चल रही है, ये लो, उत्तर से दक्षिण की ओर। तो बताओ उसका धुआँ किस दिशा में जाएगा, आपको स्मोक बताना है कहाँ जाएगा। अब एक चीज बताओ कि हवा किस साइड है और स्मोक किस साइड जाएगा, करके बताओ, सोचो थोड़ा क्या हो सकता है इसमें। <laughs> आया क्या कुछ समझ में? चलो देखते हैं भाई। धुआँ जाना कहाँ चाहिए था, ऐसे पीछे जाना चाहिए था, जाना चाहिए था ना, लेकिन हवा क्या करती है, इसको अपने साथ इस दिशा में ले जाती है, और ये दिशा कौन सी होती है, दक्षिण और पूर्व हो जाएगी, ठीक है ना, यानी साउथ ईस्ट। बस इतना सा चीज आपको याद रखना है कि जो ट्रेन होती है वो ऑपोजिट होती है किसके, हमेशा स्मोक के। ट्रेन हमेशा धुएँ के विपरीत दिशा में होगी, ठीक है। और मान लो अगर वो ट्रेन चल नहीं रही है, इसमें तो क्या बोला है, चल रही है, खड़ी हो, तो जो आंसर आएगा वो कभी भी ऐसे दो डायरेक्शन में नहीं आएगा। चलेगी तो हमेशा दो दिशा में आएगा आंसर, <coughs> ठीक है। और खड़ी है, चल नहीं रही, तो एक डायरेक्शन में आंसर आएगा। आई बात समझ? चलो आगे। एक इलेक्ट्रिक ट्रेन पूर्व से पश्चिम की ओर जा रही है, कहाँ जा रही है, पूर्व से पश्चिम की ओर, ये लो, तथा हवा दक्षिण से उत्तर की ओर जा रही है। हवा कहाँ जा रही है, दक्षिण से उत्तर की ओर। तो बताओ ट्रेन का धुआँ किस दिशा में जाएगा? An electric train is running from the east to west, ठीक है ना, ईस्ट से वेस्ट।
The air flow in from the south to north, find the direction of the smoke exhausted from the train. तो इसमें आप क्या करोगे, ये कुछ करने की जरूरत ही नहीं है, अपना दिमाग थोड़ा सा लगाना है। क्या नाम लिखा हुआ है, इलेक्ट्रिक ट्रेन, मतलब है बिजली से चलने वाली ट्रेन जिसमें क्या नहीं होता, स्मोक नहीं होता, धुआं नहीं होता। तो आंसर क्या हो जाएगा, किसी भी दिशा में नहीं जाएगा, ठीक है ना। अब क्वेश्चन अपने करने लग जाते हैं, इसलिए क्वेश्चन को भी ढंग से पढ़ना है कि नाम क्या दे रखा है आपको, इलेक्ट्रिक ट्रेन दे रखा है, मतलब वो धुआं देती नहीं है। तो आंसर सीधा सा क्या गया, किसी भी दिशा में नहीं। रमेश नदी के किनारे नदी की ओर पीठ करके खड़ा है। देखो एक नदी है, Ramesh is standing at the river bank having his back towards the river. नदी में एक बहता हुआ एक पत्ता उसके बाईं ओर से दाईं ओर जा रहा है, मतलब यहाँ खड़ा था कौन, रमेश खड़ा था, ठीक है ना। इसका ये मुंह उधर है, बाहर की तरफ, पीठ है इसकी तरफ, ठीक है। फिर क्या होता है कि ए लीफ यानी एक पत्ता होता है, is floating in the river from his left to right. इधर खड़ा है तो मतलब इसका लेफ्ट ये हो गया, राइट ये हो गया, इसकी तरफ क्या जा रहा है, एक पत्ता जा रहा है, ये मान लो पत्ता एक, ठीक है, क्या जा रहा है, एक पत्ता जा रहा है। River from left to right, if the, यदि नदी उत्तर से दक्षिण की ओर बह रही है, नदी कहां से कहां बह रही है, उसने दे रखा है ये उत्तर है, ये दक्षिण है, ठीक है ना। क्यों पता चला कि कौन सी दिशा में है, क्योंकि नदी में जिस दिशा में क्या जाएगा, क्या था, river from his left to right, if the river flows from the north to south then he in which direction Ramesh is facing. यानी जिस दिशा में आपका क्या जाता है, पत्ता जाएगा, उसी दिशा में तो क्या होगा भाई, नदी की धारा जिस दिशा में है पत्ता वहीं तो बहेगा ना, उल्टा थोड़ी बहेगा, है ना। उसने ये साफ दे रखा है कि जो पत्ता है वो कहां से कहां जा रहा है, लेफ्ट से राइट जा रहा है। तो इसका मतलब क्या निकला कि नदी कहां है, उत्तर से दक्षिण की तरफ है। अब सीधी सी बात है, उत्तर के राइट, नॉर्थ के राइट क्या होता है हमेशा, पूर्व होता है, और ये क्या होता है, पश्चिम। उसने पूछा क्या, तो बताओ रमेश का मुख किस दिशा में है, तो मुख किसमें हो गया, ईस्ट में हो गया। आई क्या बात समझ में, चलें आगे, चलो देखते हैं।
एक घड़ी साढ़े सात बजे दिखा रही है, ठीक है ना। यदि मिनट की सुई पश्चिम दिशा को बता रही है तो घंटे की सुई किस दिशा को बताएगी? A clock shows time seven thirteen hours, if the minute की जो नीडल है वो क्या दिखा रही है आपको? वेस्ट डायरेक्शन यानी पश्चिम दिशा दिखा रही है। Then what will be the direction of the hour needle, यानी पूछा क्या है कि घंटे की सुई किस दिशा में जाएगी। जो रियल में डायरेक्शन होता है उसके इसने क्या बोल दिया, ऑपोजिट बता दिया आपको। कैसे कि भाई साढ़े सात कैसे बजेंगे, जैसे ये एक वॉच है, यहां क्या होता है ट्वेल्व, यहां क्या होता है थ्री, यहां होता है सिक्स और यहां क्या होता है आपके नाइन होता है, होता है ना। इनके बीच में गैप होता है, जैसे एक हो गया, दो हो गया, चार हो गया, पांच हो गया, सात, आठ, दस और ग्यारह। ये पूरी मैंने क्या बना दी आपको, क्लॉक। क्लॉक में टाइम क्या हो रहा है, सेवन थर्टीन का मतलब है छोटी वाली सुई यानी जो ओवर्स नीडल है वो कहां पर होगी आपकी, सेवन पर होगी, और बड़ी वाली कहां पर होगी भाई, सिक्स पर होगी। आई क्या बात समझ में? ये छोटी वाली सुई है ना, ये वाली, और ये है बड़ी वाली सुई। अब उसने पूछा क्या आपको, यदि मिनट की सुई, मिनट नीडल क्या दिखा रही है आपको, वेस्ट दिखा रही है, मतलब ये वाली डायरेक्शन क्या दिखा रही है आपको, पश्चिम यानी वेस्ट दिखा रही है। तो भाई हमें तो एक ही चीज पता है क्या, कि पश्चिम के सामने क्या हो जाएगा, पूर्व हो जाएगा यानी ईस्ट हो जाएगा। ये किसके दाएं होता है, उत्तर के, मतलब ये आपका क्या हो गया, उत्तर हो गया यानी नॉर्थ हो गया। ये आपका क्या हो गया, दक्षिण हो गया यानी साउथ हो गया। अब आपको बोला क्या है कि जो घंटे की सुई है ना वो आपको क्या दर्शाएगी, कौन सी दिशा, तो वो किस किस के बीच में, वेस्ट और नॉर्थ के बीच में है। तो एन डब्ल्यू यानी उत्तर पश्चिम क्या हो गया, उसका आंसर हो गया। Option number C is correct answer. आई क्या बात समझ में? चले आगे, चलो देखते हैं। राम पूर्व की ओर मुख करके खड़ा है, ठीक है ना। अब इसमें देखो आपको क्या करना होता है इस टाइप के क्वेश्चन में, इसने आपको घुमाने के लिए बहुत कुछ दे दिया, लेकिन अपने को ऐसा कुछ करना ही नहीं है। इसके दो तरीके हैं। पहला तरीका तो क्या होगा इसको कि भाई मैंने घड़ी बनाई, ठीक है ना। या वो सीधा बोल रहा है कि पूर्व की ओर जा रहा है, पश्चिम की ओर। तो चलो मैं पहला तरीका आपको बताता हूं। कहां जा रहा है? पूर्व की ओर मुख करके खड़ा है, मतलब इस साइड खड़ा है, इस साइड उसका मुख है, ठीक है। वह बाईं ओर 45 डिग्री, यहां से बाएं जाएगा, मतलब कहां जाएगा? यहां जाएगा। कितना? 45 डिग्री, ठीक है ना। पूरा ये कितना होता है? 90, तो हाफ वाला कितना हो गया? 45, ठीक है। तो वो कहां गया? 45 बाएं तरफ गया, ठीक है ना। Ram is standing facing the east, he turns 45 degree in the left, then 135 degree in the right, then 2 to 5 degree in the left and finally in the right, in which direction he is facing. तो अपने को इससे जो बोल रखा ना वैसे वैसे चलना नहीं है कि भाई राम का पूरब की ओर मुख था, फिर कहां गया? बाएं तरफ, मतलब इस साइड जाऊं, कितना जाऊं? 45 जाऊं, फिर कहां जाऊं? दाएं तरफ, मतलब कहां जाऊं? यहां पर, क्योंकि ये 45 और ये 90, तो यहां पर पहुंच गया। यहां से कहां जाऊं? फिर बाएं जाऊं, मतलब है ये हो गया 180 और यहां का क्या हो गया आपका 225। अंत में दाईं ओर मुड़ जाता है, वापस इस डायरेक्शन में मुड़ जाता है। तो पूछा है कि उसका मुख है वो किस दिशा में होगा, लेकिन अपने को इतना कुछ करना नहीं है यहाँ पर, ठीक है ना। तो क्या करोगे आप बताओ, क्या करना पड़ेगा? तो इसके लिए आपको है ना, अब ये पूछेगा कि अब उसका मुख किस दिशा में है, ये वाली दिशा कौन सी होगी भाई? वापस पूर्व होगी ना, लेकिन अपने को ये वाला करना ही नहीं है, है ना, इतना चलना नहीं है। तो अपने को करना क्या है, देखो वो समझते हैं। सबसे पहले आप एक तरफ लिख दो लेफ्ट यानी बायां भाग, एक तरफ लिख दो राइट यानी दायां, ठीक है। जितना बाएं चला है वो बाएं के नीचे, दायां चला है वो दाएं के नीचे। देखो बाएं के नीचे कितना कितना हो गया? 45 डिग्री, ठीक है ना। फिर वो कहां चल गया? दाएं तरफ यानी राइट साइड 135। उसके बाद क्या किया, फिर वो कहां हो गया? लेफ्ट साइड कितना? 225। दोनों को ऐड कर लो, ये हो गया 270, ये हो गया 135। मतलब क्या हुआ कि वो कितना चला, वो ज्यादा तो किस पर चला है? लेफ्ट में, और कितना ज्यादा चला है? 135 डिग्री। कहां? लेफ्ट में। कैसे निकाला कि लेफ्ट का 270, राइट का 135, बच क्या गया 135। कौन सी साइड? लेफ्ट। अब सीधा सा देखोगे, यहां था उसका मुख यानी पूर्व दिशा में, जाना कितना है उसको? 135, और कहां पर जाना है? लेफ्ट ज्यादा है, तो मैंने बोला ये 90 और ये 135।
हो गया ना। उसने पूछा क्या है कि in which direction his face now, यानी यहां से वो वापस कहां घूम रहा है, राइट घूम रहा है इस तरफ, तो उसका मुख किस तरफ हो जाएगा। तो हमने देखा कि ये डायरेक्शन कौन सी हो गई, उत्तर, ये हो गई दक्षिण, ये हो गई पूर्व और ये हो गई पश्चिम, ठीक है ना। जा कहां रहा है, उत्तर की तरफ देख रहा है, तो उत्तर क्या आ जाएगा इसका, ये वाली डायरेक्शन कौन सी हो जाएगी, ईस्ट हो जाएगी ना, पूर्व, ठीक है। डायरेक्शन का आपको पूछा था। सुमन दक्षिण की ओर 10 किलोमीटर जाती है, सुमन वेंट 10 किलोमीटर, कहां पर जा रही है, साउथ की तरफ। फिर दाईं ओर मुड़कर 6 किलोमीटर चली, फिर कहां चली वो, 6 किलोमीटर राइट साइड। अंत में दाईं ओर मुड़कर कहां चलती है, 10 किलोमीटर और चलती है, ठीक है ना। She turn right and walked 10 kilometre. तो बताओ अब वह आरंभिक स्थान से कितनी दूर वह किस दिशा में है। तो क्या बताना है, in which direction is she now from the starting point, ठीक है ना, किस दिशा में है वो कितना है आपको ये बताना है। सुमन दक्षिण की ओर कितनी जा रही है, 10 किलोमीटर जा रही है, ये लो सुमन दक्षिण की ओर कितना, 10 किलोमीटर। फिर दाईं ओर मुड़कर, अब मेरा मुंह इस तरफ है यानी नीचे की तरफ, दायां कौन सा हो जाएगा मेरा, ये वाला हो जाएगा ना, मतलब ये दायां हो गया, कितना चला, 6 किलोमीटर। अंत में दाईं ओर, यहां से वापस दाईं ओर कितना, 10 किलोमीटर। तो बताओ अब वह आरंभिक से दूरी तो ये और ये बराबर हो गई, जो ये है वही दूरी ये हो जाएगी, कितनी हो जाएगी, 6, 6 किस में आ रहा है, या तो ये वाला या ये वाला। दिशा कौन सी हो जाएगी, इसके सापेक्ष पूछा आरंभिक स्थान से, तो ये दिशा कौन सी होती है, पश्चिम। पश्चिम कौन सा है, ए नंबर वाला ऑप्शन। आई बात समझ में? चलें आगे। सोनू अपने घर से 21 किलोमीटर उत्तर की ओर चलता है, ये लो 21 किलोमीटर, ठीक है ना। Sonu walks 21 kilometre in the north from his home. फिर दाएं मुड़कर कितना चलता है, 9 किलोमीटर, ये लो दाएं 9 किलोमीटर। फिर दाएं और मुड़कर कितना चलता है, 21, ये लो दाएं, यानी यहां से राइट कितना टर्न हुआ, 9 किलोमीटर। फिर राइट कितना हुआ, 21 किलोमीटर, ठीक है ना। पूछा क्या आपको, देखो अंत में बाएं और मुड़ता है, यहां से बायां कौन सा हो जाएगा, भाई मैं इस साइड हूं तो छोटी वाली अंगुली इधर, तो बायां कौन सा हो जाएगा मेरा, बायां हो जाएगा इस साइड। और कितना चलना है मुझे, 15 किलोमीटर चलता है बाएं और मुड़कर, है ना, तो कितना हो जाएगा, वॉक्स 15 किलोमीटर, ये लो 15।
पूछा क्या है, अब वह अपने घर से, पहली चीज तो घर से दिशा कौन सी हो गई, पूर्व हो गई, मतलब ये वाली, और टोटल डिस्टेंस कितनी होगी, 15 ये है और 9 ये थी, दोनों को जोड़ दिया 24 किलोमीटर हो गया। आई क्या बात समझ में? आगे देखो, रमेश पश्चिम की ओर 3 किलोमीटर चलता है, पश्चिम की ओर कितना चला, 3 किलोमीटर। फिर अपने बाएं ओर मुड़कर 2 किलोमीटर चला, फिर वह अपने दाएं, यहां से कहां घूम रहा है, दाएं और कितना, 3 किलोमीटर। अंत में वह अपनी दाएं ओर वापस मुड़कर 2 किलोमीटर, ठीक है ना। अब रमेश आरंभिक स्थान से किस दिशा में है, सीधी दिशा पूछी है, तो यहां से ये दिशा कौन सी हो जाएगी, पश्चिम हो जाएगी, यानी बी, ठीक है। नेक्स्ट हम करेंगे अगली क्लास में, ठीक है, धन्यवाद।